चलिए आज बनाएंगे हम कप केक्स घर में, वो भी बहुत ही आसान और सिंपल से तरीके से।
दिखे
दिखने में ये जितने ज़्यादा सुंदर है, खाने में उतने ही ज़्यादा tasty बनेंगे। आप अपने बच्चों के लिए ये recipe ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं।
और
आज मैं बना रही हूँ बिना oven के kadhai के अंदर ये कप केक्स। चलिए recipe को शुरू करते हैं। एक बाउल के अंदर डालेंगे one and half cup milk, one teaspoon डालेंगे इसके अंदर विनेगर। ये वाइट विनेगर है। इसको हमें हल्का कर्डल करना है तो दस मिनट के लिए मैं इसको साइड पर रख दूँगी। अभी एक स्ट्रेनर ले लेंगे, इसके अंदर जाएगा हाफ कप मैदा, one fourth cup milk powder, one tablespoon cocoa powder, half teaspoon baking powder, one fourth teaspoon baking soda और एक पिंच सॉल्ट डालेंगे।
और
इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे, कोई भी लम्स इसके अंदर ना रहे। अभी एक बाउल लेंगे, हमारा दूध जो है वो भी अच्छे से कर्डल्ड हो गया है तो इसको इसके अंदर डालेंगे। Then डालेंगे one fourth cup powdered sugar. चीनी को मैंने यहाँ पर पीस लिया है। अब इसको अच्छे से चलाना है जब तक कि हमारी जो शुगर है वो अच्छे से डिज़ोल्व ना हो जाए। Then डालेंगे वन फोर्थ कप ऑयल, ये नॉर्मली वेजिटेबल ऑयल है। वन टीस्पून वनीला एसेंस डालेंगे। One teaspoon red liquid colour डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। आपके पास जेल कलर हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगेन इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। लिक्विड इंग्रेडिएंट्स को हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना होता है। अभी बैचेस में ड्राई वाले इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है, धीरे धीरे करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। एंड बहुत ही ज़्यादा ओवर मिक्स भी हमें इसको नहीं करना है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हमारे होते हैं उनको हमें बहुत लाइट मिक्स करना होता है, सिर्फ तब तक जब तक कि हमारे लम्स जो हैं वो सारे डिज़ोल्व ना हो जाएं। देखिए ऐसी रिबन कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। ये कंसिस्टेंसी इसकी एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर मैं सिलिकॉन मोल्ड्स ले रही हूँ। बैटर को इनके अंदर पॉर करेंगे, पूरा ऊपर तक नहीं फिल करना है, हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा फिल करना है बस। यहाँ पर मैंने kadhai को पाँच मिनट के लिए हीट कर लिया है। हमारे कप केक्स बेक होने के लिए तैयार हैं। इसमें मैं प्लेस करूँगी एक प्लेट। कप केक्स को बहुत केयरफुली इसके अंदर डालना है। गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। थर्टी फाइव मिनट्स के लिए इसको कवर करके छोड़ देना है। थर्टी फाइव मिनट्स के बाद इसको चेक करेंगे। एक टूथपिक की हेल्प से मैं इसको चेक कर रही हूँ। आप चाहे तो नाइफ़ की हेल्प से भी इसको चेक कर सकते। टूथपिक हमारी एकदम क्लीन है, इसका मतलब है कि ये अच्छे से कुक हो गए हैं। इन सभी को बाहर निकाल लेंगे।
बाहर।
Then इनको अच्छे से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इनके ऊपर आइसिंग करेंगे। डेकोरेशन आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं नॉर्मली यहाँ पर फ्लावर्स बना रही हूँ। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को like कर दें और मेरे channel को subscribe कर लें ताकि मैं और भी इजी और सुंदर अच्छी वाली recipes आपके साथ शेयर कर सकूँ।